हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि हम जो है cits 2023 के fitter trade theory के MCQ जो है करा रहे हैं आप लोगों को। जो है 2023 का जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है cits का, उसकी प्रिपरेशन हम आप लोगों को करा रहे हैं। तो दोस्तों हम डेली आप लोगों के लिए 8 बजे जो है सुबह वीडियो लाते हैं MCQ की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होती है आप सब लोगों के लिए। किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जो ये सारे क्वेश्चन है बार बार पूछे जाते हैं, निमी पैटर्न पर आधारित ये सारे क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों जो लोग सेशन में नए जुड़ रहे हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे और क्या करेंगे, वीडियो को अंत तक देखेंगे और लाइक कर देंगे, ताकि जो है चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उनको जो है नोटिफिकेशन डेली मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी डिले के सेशन को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है आपका दोस्तों कि कास्ट आयरन में ड्रिलिंग के लिए किस कटिंग फ्लूइड का उपयोग किया जाता है। कटिंग फ्लूइड, फ्लूइड, फ्लूइड मतलब कि एक तरह से समझे तरल, किस कटिंग तरल का उपयोग किया जाता है। तो कटिंग तरल मतलब जो होता है, कटिंग फ्लूइड का मतलब यूज क्या होता है दोस्तों। अगर कटिंग फ्लूइड की बात करें तो आपका कटिंग फ्लूइड जो होता है आपके हीट को एब्जॉर्ब करता है, आपको कटिंग करने के लिए जो वहाँ पर चिप्स होते हैं उनको जो है बाहर निकालता है। तो इसी का जो इसी के लिए जो है हम कटिंग फ्लूइड का उपयोग करते हैं। तो बात करें किसका उपयोग करते हैं, तो इसके जो है आपका कास्ट आयरन में ड्रिलिंग करने के लिए जो है आप ड्राई एयर जेट का क्या है इस्तेमाल हम लोग करते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। किसका इस्तेमाल करेंगे, ड्राई एयर जेट का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दोस्तों एक सौ अड़सठ नंबर का कि रेडियल ड्रिलिंग मशीन में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम। तो जो आपका यहाँ पर एक्स के रूप में चिन्हित भाग है, ये देख रहे हैं आप, ये ये इस भाग का नाम क्या है। तो दोस्तों बात करें इसके इस भाग का नाम, तो ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है दोस्तों, ये आपका होता है स्पिंडल हेड। क्या बोलते हैं इसको, स्पिंडल हेड। बात करें आधार, तो आधार इसका ये होता है, जो ऑप्शन नंबर आधार ये होता है। स्पिंडल बात करें तो ये आपका स्पिंडल है, यहाँ पर जो आपको दिख रहा है स्पिंडल है। और बात करें रेडियल आर्म की, तो ये जो दिख रही है आपकी ये रेडियल आर्म होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो ये पार्ट है इसका एक्स का, इसका हो जाएगा आपका स्पिंडल हेड। ठीक है, बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दोस्तों कि छेद में रिविट डालने के बाद प्लेटों को निकट लाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो मतलब जैसे आप रिविटिंग करते हैं तो जो जो आपका प्लेट में होल होगा, जैसे आप रिविटिंग यहाँ पर कर रहे हैं, यहाँ पर जो होल है ऐसे, इसमें जब आप रिविट को डाल देंगे तो उसको जो है क्या करते हैं, निकट लाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, ड्रिफ्ट का, डॉली का, रिविट सेट का या काकिंग टूल का। तो इसमें हम किसका उपयोग करते हैं, तो इसमें हम रिविट सेट का इस्तेमाल करते हैं। क्लोज ला, निकट लाने के लिए किसका इस्तेमाल करेंगे, रिविट सेट का। ठीक है, तो दोस्तों जो ये क्लासेस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप लोग को यही बताना चाहते हैं कि जो लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं cits 2023 entrance exam की, अभी से ही जुट जाएं, मेहनत करना स्टार्ट कर दें। हम जो है अपने इसी यूट्यूब चैनल पर fitter trade theory का फुल कोर्स चला रहे हैं। जो लोग अगर इच्छित हो भैया क्या करें, जाकर देखें उनको, और जो है डेली MCQ करा रहे हैं, MCQ क्लास को डेली लें। और रही बात नॉन टेक्निकल की, तो नॉन टेक्निकल भी आप लोगों को जैसे ही नोटिफिकेशन आएगी पूरी नॉन टेक्निकल की प्रिपरेशन हम आप लोगों को कराएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ इकहत्तर नंबर का कि बेंट स्निप का उपयोग क्या है? तो बेंट स्निप का उपयोग क्या है दोस्तों? तो बेंट स्निप का उपयोग क्या होता है? ग्रूव काटने के लिए, जिग जैग काटने के लिए, सीधा काटने के लिए, सर्कुलर का, कट के लिए। तो बताइए भैया बेंट स्निप का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो अगर बात करें भैया बेंट स्निप का उपयोग, तो बेंट स्निप का उपयोग हम लोग करते हैं सर्कुलर काट के लिए। किसके ऊपर, किसके लिए? सर्कुलर कट करने के लिए, ठीक है, या फिर सर्कुलर कट के लिए, ठीक। बेंट स्निप का उपयोग जो है हम इसी के लिए करते हैं मुख्यतः। अगर बात करें अब नेक्स्ट क्वेश्चन की भैया, नेक्स्ट क्वेश्चन 172 नंबर का है कि जो है लीवर सीयर के इस भाग का नाम बताइए जो एक्स के रूप में चिन्हित है। तो भैया आपके फिगर क्वेश्चन बहुत आते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम में, तो आपका यहाँ पर बताना है कि ये जो आपका भाग है ये इसका नाम क्या है जहाँ पर एक्स ये चिन्हित किया गया। तो इस भाग का अगर हम बात करें नाम, तो ये हमारा क्या होता है? तो ये हमारा होता है निचला, निचला ब्लेड। क्या बोलते हैं इसको? निचला ब्लेड। ये देखो क्या है आपका, ये आपका होता है निचला ब्लेड। तो बात करें अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 173 नंबर का है कि इस सीट मेटल ऑपरेशन का नाम बताइए। तो ये जो आपका ऑपरेशन हो रहा है यहाँ पर इस क्वेश्चन में, इसका नाम क्या है? तो बताइए भैया इसका क्वेश्चन का इसका नाम क्या है? तो इस, इस ऑपरेशन का नाम क्या है? तो इस ऑपरेशन का नाम ग्रूविंग है, नोचिंग है, बेंडिंग है, फोल्डिंग है। तो अगर हम बात करें इसका, तो इसका क्या है? ये आपका क्या है? ग्रूविंग है। क्या कर रहे हैं हम? ग्रूव को कर रहे हैं, ग्रूविंग कर रहे हैं, ग्रूव काट रहे हैं, ठीक है। अब आपका बेंडिंग मतलब बेंड करना, मोड़ना, फोल्डिंग मतलब मोड़ना होता है, बेंडिंग मतलब कि उसको झुकाना जैसे होता है, ठीक है। नोचिंग एक नोचिंग प्रक्रिया होती है, नोचिंग करना, ठीक। तो बढ़ते हैं आपके जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रूविंग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि, कि जिंक कोटेड आयरन का नाम बताइए। तो जिंक कोटेड आयरन मतलब गैल्वेनाइज्ड आयरन, क्या बोलते हैं उसको? गैल्वेनाइज्ड आयरन। तो zinc coated iron, zinc coated जो है आयरन का नाम क्या होगा आपका? Galvanised iron, option number D right हो जाएगा। ना तो उसे काला लोहा बोलेंगे, ना tin, tin iron, tin iron बोलेंगे, ना तो स्टेनलेस स्टील बोलेंगे, क्या बोलेंगे उसको? गैल्वेनाइज्ड आयरन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 176 नंबर का है आपका कि जंग और घर्षण के लिए कौन सी सीट धातु अत्यधिक प्रतिरोधी है? तो जंग मतलब आपके जंग और जो घर्षण होते हैं उसको मतलब उसकी प्रतिरोध मतलब कि उसको रोकने के लिए या फिर उस पर प्रभाव ना पड़े उस धातु पर, तो कौन सी धातु ऐसी है जो सबसे ज़्यादा प्रतिरोधी है? तांबा, काला लोहा और नेक्स्ट है आपका यहाँ पर एल्यूमिनियम और जस्ता। तो बात करें इसका राइट आंसर की दोस्तों, तो आपका ना तो कॉपर तांबा होता है, ना काला लोहा होता है इन ऑप्शन में, और आपका क्या होता है ना तो जस्ता। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम जो होता है आपका सबसे उच्च क्या होता है? घर्षण प्रतिरोधी और संक्षारण विरोधी होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन 177 नंबर का कि नियमित खट्भुज के फ्लैट से फ्लैट तक का साइज की गणना करने का सूत्र। तो भैया फ्लैट से फ्लैट तक की साइज गणना करने का सूत्र आपका क्या होता है? अंडर रूट थ्री ए। ए या क्या होती है यहाँ पे जो भुजा होती है खटभुज की, उसकी जो है डायमेंशन होती है, मतलब कि माप होती है, ठीक। तो क्या होगा ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा C, under root three A, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 178 नंबर का कि सीट मेटल वर्क में स्टेक का क्या उपयोग है? स्टेक का क्या उपयोग है भैया? स्टेक का उपयोग क्या है? Rest of work, supporting piece, या फिर शार्पिंग तेज करने के लिए, या फिर फोल्डिंग शेप के लिए। तो किसका स्टेक का क्या कार्य होता है? तो स्टेक का क्या क्या होता है? सपोर्टिंग पीस। एक प्रकार क्या होता है? सपोर्टिंग पीस होता है जो आपको क्या करता है? मेटल वर्क में सपोर्ट को प्रदान करता है, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ उन्यासी नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, सोल्डर की सामग्री क्या है? तो सोल्डर की सामग्री क्या है? तो सोल्डर की सामग्री क्या है? वेल्डिंग रॉड, सिंथेटिक तत्व, शुद्ध धातु या मिश्र धातु, गैर धातु या तत्व। तो जो सोल्डर होता है आपका, सोल्डर किसका होता है बना होता है? शुद्ध धातु या मिश्र धातु का बना होता है। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन है, स्टील की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है? तो स्टील की सोल्डरिंग के लिए किसका उपयोग करते हैं? एल्यूमिनियम क्लोराइड का, जिंक क्लोराइड का, रेजिन का, पेस्ट का। तो हम इसके लिए किसका उपयोग करते हैं? अमोनियम क्लोराइड का। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। सोल्डरिंग के लिए हम किस फ्लक्स का उपयोग करते हैं? अमोनियम क्लोराइड का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ इक्यासी नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों आपका कि ग्रोवर का उद्देश्य क्या है? ग्रोवर का उद्देश्य क्या है? Releasing of seam, compress the seam, seam को कंप्रेस करना, और तीसरा है closing and locking of seam, और चौथा है आपका D stress releasing during seam operation. तो क्या है इसका राइट आंसर? तो आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा भैया कि जो आपका सीम, सीम है उसका उपयोग क्या कर, सॉरी ग्रू, क्या है ऑप्शन आपका आंसर, आपका क्वेश्चन था, आपका क्वेश्चन था कि ग्रोवर, ग्रोवर का उद्देश्य क्या होता है? तो ग्रोवर का मेन उद्देश्य होता है भैया कि सीम को क्लोज और लॉक करना। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। तो ग्रोवर का मेन उद्देश्य यही होता है कि सीम को क्लोज और लॉक करना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ बयासी नंबर का दोस्तों आपका कि रिविट के निर्माण के लिए की जाने वाली सामग्री क्या है? तो ये तो दोस्तों इसमें आंसर जो है जहां से हम क्वेश्चन उठाए टिक किया गया है, तो आपका क्या होगा? माइल्ड स्टील। क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा माइल्ड स्टील। इसका कहने का सिर्फ तात्पर्य यही है कि रिविट के निर्माण में उपयोग की जाने वाली सामग्री या फिर रिविट का मटेरियल, रिविट किस धातु की बनी होती है, तो किसकी बनी होती है? माइल्ड स्टील की बनी होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ तिरासी नंबर का है कि एक रिविट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम। तो चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो हम आपको बता दे रहे हैं भैया, ये आपका क्या होता है? ये आपका होता है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं बॉडी। जो यहाँ पर चिन्हित भाग है उसको तो हम क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे बॉडी, ठीक। अब इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हेड, ठीक है, हेड, ठीक है। तो दोस्तों ये है आपका रिविट एक प्रकार का, और जो एक्स का यहाँ पर चिन्हित भाग है उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे बॉडी, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? अगर बात करें इसमें टेल की, तो टेल आपका क्या होता है? टेल ये होता है, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका जो है एक सौ चौरासी नंबर का कि पिघला हुआ सोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र को कवर करने वाला ऑपरेशन का नाम। तो ऑपरेशन का, उस ऑपरेशन का क्या, क्या नाम है? पिकलिंग, पिकलिंग, स्वाइंगिंग और सीमिंग और टिनिंग। तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं भैया हम टिनिंग। क्या बोलते हैं? टिनिंग। पिघला हुआ सोल्डर के साथ धातु के क्षेत्र को कवर करने वाला ऑपरेशन क्या कहलाता है? आपका टिनिंग कहलाता है। इसको रट लीजिएगा दोस्तों, क्या कहलाता है आपका? टिनिंग कहलाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ पचासी नंबर का क्वेश्चन है भैया, भारी संरचनात्मक कार्य, कार्य के लिए किस रिवेट का उपयोग किया जाता है? तो भारी संरचनात्मक कार्य के लिए आप पैन हेड रिवेट का उपयोग करते हैं। किस रिवेट का उपयोग करते हैं? पैन हेड रिवेट का उपयोग जो है हम लोग करते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वन एट्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है भैया आपका कि स्नैप हेड रिविट का सपोर्ट करने वाला टूल का नाम बताइए। तो स्नैप हेड रिविट का जो सपोर्ट करता है उस टूल का नाम क्या है? डॉली बोलते हैं उसको, उसको डॉली बोलते हैं, ड्रिफ्ट बोलते हैं, रिविट सेट बोलते हैं, रिविट स्नैप बोलते हैं। तो उसको क्या बोलते हैं? उसको डॉली बोलते हैं। स्नैप, स्नैप हेड रिविट का सपोर्ट करने वाले टूल का नाम क्या है? डॉली बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका एक सौ सतासी नंबर का है कि दिखाई गए, दिखाए गए रिविटिंग दोष का नाम बताइए। तो भैया बताइए इसमें रिविटिंग दोष कौन सा रिविटिंग दोष है, इसमें कौन सा रिविटिंग दोष है? तो देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर, देखिए इसका जो हेड है, ये हेड है जो इसका सैंक या बॉडी है उसके देखिए अलाइनमेंट में नहीं है। देखिए ढंग से बॉडी के अलाइनमेंट में नहीं है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि रिवेट का सिरा जो सैंक के साथ केंद्रित नहीं है। ना तो आपका प्लेटों के में अनुचित जुड़ाव, ये तो मान लीजिए भाई बिल्कुल दिख रहा है, ये जुड़ाव देखिए प्लेटों के बीच में है, जुड़ाव अच्छा है, प्लेटों के बीच बर है ये नहीं है। तो इसमें क्या है, यही दिख रहा है। देखिए हेड यहाँ पर ऐसे है और यहाँ पर देखिए कैसा है, जो सैंक है इसका उससे जो है क्या है, रिवेट का सिरा सैंक के साथ केंद्रित नहीं है। ऑप्शन राइट क्या हो जाएगा आपका सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन है। आज के इसी क्वेश्चन के साथ आपकी क्लास ये खत्म हो जाएगी। दोस्तों ये ये क्वेश्चन कराने से पहले आपको बता दें कि भैया जो लोग नए हैं चैनल को क्या कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को आखिरी तक देखेंगे, लाइक कर लेंगे और चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लेंगे क्योंकि आपको cits 2023 की फुल प्रिपरेशन आपको इस चैनल पर कराई जाएगी। और अभी जो है fitter Trade Theory का फुल कोर्स चल रहा है और डेली आपको फिटर के हम इंपॉर्टेंट MCQ 8 बजे आपको प्रोवाइड करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अगर तैयारी करनी है अच्छे से तो आप इस चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे और हमारे साथ जुड़ जाएंगे अपनी प्रिपरेशन को अच्छे ढंग से बनाने के लिए भैया, तैयारी करने के लिए आपको। तो चलिए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। सीट मेटल में किस उपकरण का उपयोग एक बड़े व्यास का एक सर्कल चाप बनाने के लिए किया जाता है? तो भैया आपको बताए थे हम ट्रेमल, किसका, ट्रेमल का उपयोग जो है बड़े व्यास के चाप बनाने के लिए ट्रेमल का उपयोग जो है हम करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रेमल का उपयोग किस लिए करते हैं? बड़े बड़े व्यास के जो है।